नमस्कार प्रणाम साथियों, आइए स्वागत है हमारे YouTube channel Arushi film में। साथियों आज मैं दो ऐसे बात बताने जा रहा हूं, इसके बाद आप ना ही तो कोई गाना निकालने में दिक्कत होगी आपको और ना ही तो कभी यह ट्रिक आप भूल सकते हैं। तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। एक ऐसे ट्रिक लेकर के आज मैं आया हूं कि जिससे कि आप कोई भी सॉन्ग आसानी से निकाल सकते हैं। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, बहुत ही खास वीडियो है, आप लोगों के लिए अच्छी जानकारी मैं लेकर के आया हूं। मेरा उम्मीद है कि आज के बाद आप लोगों को जो आप दिक्कत होती है सॉन्ग निकालने का वो नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे भाइयों का प्रॉब्लम है कि वो देखकर गाना बजा लेते हैं लेकिन खुद से नहीं निकलता। तो ये सभी समस्याओं को लेकर के मैं एक समाधान लेकर के आया हूँ। तो आज के बाद बिना रुके कोई भी सॉन्ग को आप प्ले कर सकते हैं। बट दो बात आपको ध्यान में रखना है। देखिए क्या आप दो तरह से गाने को निकाल सकते हो कोई भी सॉन्ग को। पहला है, आपको एक बात फर्स्ट में जो याद रखना है वह यह है, देखिए सरगम सा रे गा मा पा धा नी सा नी धा पा मा गा रे सा, ये हो गया। आप इन बटन को स्क्रीनशॉट ले लीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8। अपने मोबाइल के हिसाब से आप 8 बटन रख सकते हैं। आपका मोबाइल छोटा है तो 7 भी रहेगा, चलेगा। 8 काले को रखिए अपने स्क्रीन पे सेटिंग करके, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और ये देखिए यहाँ से सा मानना है। देखिए आपको नोटेशन दिख रहा है, ये नोटेशन कैसे आता है मैं दिखाता हूँ आपको। ये जो स्केल चेंजर है इसका, ये लास्ट में करना है 6 नंबर पे, तो यहाँ से सा का नोटेशन शुरू हो जाएगा, ठीक। तो अब क्या करना है, आपको एक सॉन्ग सेलेक्ट करना है जो कि आप बजाना चाहते हैं। तो मान के चलिए मैं एक 1993 में बने फिल्म अनाड़ी का एक सॉन्ग है, फूलों सा चेहरा तेरा कलियों सी मुस्कान है। मैं यह सॉन्ग को आपको निकाल के बताता हूँ कि कैसे निकाला जाता है कोई भी गीत को। देखिए बहुत ही ईजी तरीके से, जो कि आप एक बार में बजा सकते हैं। आइए देखिए आप, तो ये हो गया सा। अब हम यहाँ से ढूंढने के लिए सॉन्ग को चालू करेंगे। एक बात याद रखिए कि हम बजाने के टाइम में जो हम मैंने सरगम बताया है 1 2 3 4 5 6 7, इन सारे बटन के अलावा कोई बटन को टच ना करेंगे, ठीक ना। एक लगे तो आप एक दो बार इसे रियाज कर सकते हैं, सा रे गा मा पा ध नी नी सा नी ध प म ग रे सा। तो इस तरह से आप 2-4 बार रियाज कर सकते हैं और गाने को ढूंढने के लिए चालू कीजिए। देखिए कैसे सॉन्ग का बोल है फूलों सा चेहरा तेरा। हम यहाँ से ढूंढते हैं, सा से स्टार्ट करेंगे ढूंढने के लिए। कैसे ढूंढता हूँ देखिए, एक बात याद रखिए, कोई भी Song में जो स्वर है वह ऊपर और नीचे होती है। तो कहाँ पे ऊपर है, जहाँ पे ऊपर होगा वहाँ पे हम इधर से इधर की बटन ट्राई करेंगे और नीचे रहेगा तो इधर से इधर। Song को हम पहले गुनगुना लेते हैं एक बार, जैसे कि फूलों सा फूलों सा फूलों सा, यानी कि फूलों सा। यहाँ पे तीन स्वर का यूज है, जिसमें लास्ट वाले स्वर है वो हमें तेज से बोलना पड़ रहा है। जैसे कि फूलों, देखिए दो तो मिल गया। हम शुरुआती में शुद्ध स्वर का उपयोग करेंगे, अगर शुद्ध स्वर में ना मिले तो ही कोमल का हम उपयोग करेंगे। पहला लाइन है इस Song का, फूलों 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 सा फूलों सा। देखिए पहले मिला, पहला क्या है, फूलों। तो ढूंढने का टाइम में हम ये भी दबा सकते हैं, ये भी दबा सकते हैं, ये भी दबा सकते हैं। तो जो सही फिट बैठेगा उसके ऊपर, जैसे कि नहीं, क्लियर, फूलों, अब सा नहीं, तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि यह सा जो है फूलों सा तो ऊपर है, तो हम यहाँ जाएंगे डायरेक्ट ऊपर आगे जाएंगे। देखिए उसके बाद दूसरा स्टेप है चेहरा तेरा, फिर यहीं से जैसे 1 2 3, ये हमें पकड़ कर रखना है, जहाँ पे लास्ट हो वहाँ पे पकड़ कर रखना, फिर यहाँ से ढूंढना है चेहरा तेरा चेहरा तेरा। यह देखिए ध्यान रखना है कि ऊपर है या नीचे, नहीं। देखिए देखिए यहाँ से आप देख पा रहे हैं ना, जो मैंने 7 बटन बताया था, 1 2 3 4 5 6 7, बस उसी के अंदर मैं Song को निकाल रहा हूँ। और उस दुनिया का कोई भी गाना सारे गामा से ही बजता है। उसके बाद चेहरा तेरा, उसके बाद है देखिए सॉरी ये नहीं लगा, कलियों सी मुस्कान है, देखिए क्लियर। उसके बाद रंग, उसके बाद रंग तेरा देख के, रूप तेरा देख के, कुदरत भी हैरान है। देखिए कितना आसान है। फिर से देखिए, उसके बाद रूप तेरा देख के, उसके बाद कुदरत भी, कुदरत भी है, कुदरत भी हैरान है।
तो क्या है ना साथियों, आप जब सरगम बजाना सीख जाते हैं ना, जो सरगम आपको आता है बजाना, जहाँ से आप सारे गामा बजाते हैं, जैसे मैं यहाँ से बजा रहा हूँ अभी सारे गा मा प ध नी, बहुत सारे लोग थाट बिलावल बजाते हैं तो पहले कार्य को सा मानते हैं, दूसरे को रे, तो ये यहाँ से बजता है। तो जहाँ से आप सारे गामा बजाते हैं वही सरगम में आप ढूंढने के लिए ट्राई करें। जैसे मैंने अभी बताया फूलों सा, तो उसी तरह से देखिए सारे पा, देखिए आप दूसरे दूसरे स्केल में बताता हूँ। देखिए मान के चलिए आप अगर इसे सा मानते हैं तो ये रे हो गई, देखिए ये पा हो गया। कैसे ये भी बताता हूँ मैं, देखिएगा आप कहीं से, देखिए सारे पा, क्लियर, सारे पा। तो सारे गामा में ही कोई दुनिया का कोई भी गाना बजता है। आप यह ट्रिक का यूज करके आप कोई भी Song को बजा सकते हैं क्लियरली बिना रुके हुए। थोड़ा शुरू का टाइम में थोड़ा आपसे स्लो बजेगा, लेकिन जब आप जितना ज़्यादा रियाज करेंगे उतना बेहतरीन और अच्छे बजा पाएंगे। तो साथियों मुझे उम्मीद है कि यह ट्रिक आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो आइए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए Song नए ट्रिक के साथ। तब तक आप सीखते रहिए, और कोई भी Song बजाना हो तो एक एक पार्ट को अलग करके धीरे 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 करके जो है आगे पीछे बटन करके आप आसानी से ढूंढ सकते हैं। 2 4 10 गाने में दिक्कत होगी, 2 4 10 गाने में जहाँ तक दिक्कत की सवाल है, बहुत सारे मैं वीडियो बना रखा हूँ डायरेक्ट Song का, तो आप सीख सकते हैं। जब आपकी उंगलियाँ बैठ जाए तो आप यह ट्रिक यूज करके, या तो फिर ट्रिक से आप किसी भी तरह से आपको जो अच्छा लगे, बहुत तरह का वीडियो मैं बना चुका हूँ, आपको जो अच्छा लगे आप उसे देखकर सीखिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, प्रणाम। साथियों जिस तरह से आप लोगों ने सपोर्ट किया है और मोबाइल से हारमोनियम जो मैं एक मान के चलिए जिन लोगों के पास साधन नहीं है वह मोबाइल से हारमोनियम आसानी से घर बैठे ही सीख सकते हैं। जिनके पास साधन है बहुत अच्छी बात है, तो इसलिए मैं मोबाइल से वीडियो बनाता हूं ताकि आप लोगों को कुछ हेल्प हो जाए। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि जो जिनके पास मोबाइल है वो भी सीख सकते हैं। तो साथियों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, प्रणाम, धन्यवाद।